नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 19 जनवरी बुधवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार ने किसानों के हित में बड़ा फैसला करते हुए कुसुम ए योजना की अवधि 28 फरवरी तक बढ़ा दी है। उन्होंने बताया कि अब कुसुम ए योजना में पहले से पंजीकृत सोलर प्लांट लगाने वाले किसान 28 फरवरी तक ऊर्जा विकास निगम से पावर परचेज एग्रीमेंट कर सकेंगे। वहीं प्रोजेक्ट सिक्योरिटी राशि भी 28 फरवरी तक जमा करा सकेंगे। ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी ने बताया कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बंजर और अनुपजाऊ भूमि पर कुसुम योजना में सोलर प्लांट लगाने की इस योजना के क्रियान्वयन को लेकर काफी गंभीर रहे हैं। बारां में नवनियुक्त जिला कलेक्टर नरेंद्र गुप्ता ने कहा है कि सरकार की फ्लैगशिप योजनाओं को लागू करने के साथ जनहित की विभिन्न योजनाओं की क्रियान्विति तो उनकी प्राथमिकता में रहेगी, लेकिन वर्तमान में जिले में कोविड संक्रमण पर प्रभावी नियंत्रण के लिए भी विशेष प्रयास किए जाएंगे। सबसे पहले चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों से विचार विमर्श के बाद कार्य योजनाएं तय की जाएगी। बुधवार को यहां कार्यभार संभालने के बाद गुप्ता ने मीडिया से कहा कि आगामी 31 जनवरी तक जिले को शत प्रतिशत वैक्सीनेट करने के लिए अभी युद्ध स्तर पर कार्य किया जाएगा। वर्तमान में जिले में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को लेकर लोगों को कोविड प्रोटोकॉल की पालना के लिए गंभीर होना होगा। एसओजी ऑफिस के बाहर धरने पर बैठे सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने राजस्थान सरकार और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डीपी जारौली पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि रीट भर्ती परीक्षा में हुई धांधली के लिए डीपी जारौली जिम्मेदार हैं। राजस्थान में रीट, जेईएन और सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में कथित धांधली के खिलाफ राज्यसभा सांसद किरोड़ी लाल मीणा एक बार फिर एक्टिव हो गए हैं। बुधवार को किरोड़ी लाल मीणा अपने समर्थकों के साथ एसओजी मुख्यालय पहुंचे, जहां उन्होंने भर्ती परीक्षा में हुई धांधली की निष्पक्ष जांच करने को लेकर अधिकारियों को ज्ञापन सौंपा। इसके बाद सांसद मीणा एसओजी मुख्यालय के बाहर ही धरने पर बैठ गए। शादी के 28 दिन बाद लुटेरी दुल्हन भाग गई। दलाल और उसके साथियों ने शादी के बदले 5 लाख रुपए हड़पे थे। युवक ने पुलिस में मामला दर्ज करवाया है। आज एसपी से मिलकर भी आरोपियों को पकड़ने और रुपए वापस दिलवाने की मांग की है। सिरोही के बलोट थाना क्षेत्र के जामोत्रा का रहने वाला उत्तम सिंह आज एसपी धर्मेंद्र सिंह से मिला। उसने एसपी को बताया कि वो शादी के लिए दलालों के संपर्क में आया था। दलाल महेंद्र सिंह, उसकी पत्नी जोग सिंह, हंसू कुंवर, भैरव सिंह, दीप सिंह और अमर सिंह व राजू भाई ने गुजरात की रहने वाली लड़की से मिलवाया। शादी करवाने का सौदा 5 लाख रुपए में तय हुआ। सवाई माधोपुर में व्यावसायिक रंजिश को लेकर दुकान में घुसकर दुकानदार से मारपीट करने और 1 लाख रुपए लूटने का मामला सामने आया है। मारपीट में घायल हुए दुकानदार को सवाई माधोपुर जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया है, जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। पीड़ित के भाई ने कोतवाली थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। नसरुद्दीन उर्फ बंटी ने रिपोर्ट में बताया कि उसका भाई जाहिद रिलायंस पेट्रोल पंप के पास खेरदा में कबाड़े की दुकान करता है। 17 जनवरी की शाम को 5:30 बजे उसका भाई अपनी दुकान पर काम कर रहा था। इस दौरान सद्दाम, कमरू, टंडा लखन, माधोपुर कालू हाथों में लोहे की रॉड और लाठी डंडे लेकर आए और गालियां देने लगे।
राजस्थान में लगातार हो रहे मौसम परिवर्तन के बाद सर्दी का सितम बढ़ गया है, जिसका असर इंसानों के साथ वन्य जीवों पर भी नजर आने लगा है। ऐसा ही मामला जयपुर के लबाना गांव में सामने आया है, जहां दो साल के तेंदुए की सर्दी से मौत होने के बाद ये बात सामने आई। अचरोल रेंजर मुकेश शर्मा ने बताया कि लबाना गांव के वन क्षेत्र में दो साल की मादा तेंदुए का शव मिला है। शुरुआती जांच में तेंदुए की मौत हाड़ कपाती सर्दी की वजह से होने की बात सामने आई है। ऐसे में मेडिकल बोर्ड की ओर से अब तेंदुए का पोस्टमार्टम किया जाएगा ताकि मौत के सही कारणों का पता चल सके। वहीं पोस्टमार्टम के बाद अंतिम संस्कार किया जाएगा। ब्यावर शहर से 60 टन कचरा संग्रहित होता है। इसमें 11 टन पॉलीथीन कचरा शामिल होता है। इस कचरे को नगर परिषद के 20 ऑटो टिपर, ट्रैक्टर ट्रॉली और डंपर के जरिए डंपिंग यार्ड में डाले जाते हैं। शहर में कुछ स्थानों पर खाली पड़ी जमीन पर भी ये कचरा डाला जा रहा है। इस कचरे के निस्तारण को लेकर कई दावे किए गए, लेकिन प्रभावी निगरानी और इच्छा शक्ति के अभाव में हवा हवाई हो गए। प्रतिदिन आने वाली करीब 11 टन पॉलीथीन से प्रदूषित होने वाले वातावरण और आबो हवा को बचाने के लिए लाखों रुपए की लागत से एमआरएफ सेंटर शुरू किया गया। ये एमआरएफ सेंटर कुछ समय संचालित होने के बाद बंद हो गया। अब ये मशीनें धूल फांक रही है और आमजन पॉलीथीन के ढेर से प्रदूषित वातावरण को झेलने को मजबूर हैं। धौलपुर में चंबल नदी से बजरी लेकर जा रहे माफिया को गिरफ्तार किया गया। प्रतिबंध के बाद भी बजरी का अवैध खनन किया जा रहा है। पुलिस ने ट्रक को जब्त किया है। धौलपुर के सदर थाना प्रभारी दीपक बंजारा ने बताया कि चंबल नदी से माफिया बजरी का अवैध खनन कर ट्रक को तिरपाल से ढककर लेकर जा रहे थे। सूचना पर हाईवे पर नाकाबंदी की गई। पुलिस टीम ने ट्रक को रुकवाया, तिरपाल हटाकर देखा तो चंबल नदी का रेता पाया गया। इस पर बजरी माफिया मुकेश को गिरफ्तार किया गया। राजस्थान हाईकोर्ट ने पिता की मौत के बाद शादीशुदा बेटी को नौकरी देने के मामले में बड़ा फैसला सुनाया है। हाईकोर्ट जज पुष्पेंद्र सिंह भाटी ने कहा कि अब सोच बदलने का समय आ गया है कि शादीशुदा बेटी अपने पिता के बजाय पति के घर की जिम्मेदारी है। शादीशुदा बेटे और बेटी में भेदभाव नहीं किया जा सकता है। दरअसल जैसलमेर की शोभा देवी ने एक याचिका दायर कर कहा है कि उसके पिता गणपत सिंह जोधपुर डिस्कॉम में लाइनमैन के पद पर कार्यरत थे। पाँच नवंबर 2016 को गणपत सिंह का निधन हो गया। उनके परिवार में पत्नी शांति देवी और पुत्री शोभा ही थे। शांति देवी की तबीयत ठीक नहीं रहती थी, ऐसे में वो पति के स्थान पर नौकरी करने में असमर्थ थी। राजस्थान में दो दिन सर्दी से राहत के बाद फिर बारिश और शीतलहर की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग के मुताबिक बारिश से दिन रात का पारा गिरेगा और ठंड बढ़ेगी। प्रदेश के कुछ हिस्सों में कोहरे का असर भी देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग के अनुसार 21 और 22 जनवरी को पूर्वी राजस्थान में भरतपुर, जयपुर, अजमेर, कोटा, उदयपुर संभाग और पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर और जोधपुर संभाग में कहीं कहीं पर तेज बारिश होगी। बारिश का ये दौर तेईस जनवरी को भी बने रहने की संभावना है। गंगापुर सिटी में दिल्ली मुंबई रेल मार्ग के नारायणपुर रेलवे स्टेशन पर यात्रियों द्वारा रेल नियमों की धज्जियां उड़ाई जा रही है। स्टेशन पर कोई भी ट्रेन आते ही रोजाना सैकड़ों यात्री ओवरब्रिज के बजाय पटरी पार कर एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर आते जाते हैं। कई बार तो पटरी पर ट्रेन आने के दौरान भी लोग पटरियों के ऊपर से आते जाते नजर आते हैं। इसके बावजूद भी रेल प्रशासन द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है।
रेलवे पटरी पार करने के दौरान लोग रेलगाड़ी और मालगाड़ी के गुजरने का इंतजार तक नहीं करते। कई बार सिग्नल नहीं मिलने पर एक्सप्रेस और मालगाड़ी स्टेशन पर आकर खड़ी हो जाती है। ऐसे में लोग पाँच से दस मिनट तक रुकने के बजाय खड़ी ट्रेन के नीचे से निकलने में भी गुरेज नहीं करते। रेलवे लाइन क्रॉस करते समय लगातार हो रही दुर्घटनाओं के बाद भी लोग सबक नहीं ले रहे हैं। बूंदी में बाइक चोरी के मामले में आज एक शातिर चोर पकड़ा गया। आरोपी से चोरी की बाइक भी बरामद की गई। पूछताछ में कई चोरी की वारदात खुलने की संभावना है। बूंदी के देई थानाधिकारी शंकर लाल ने बताया कि तीन जनवरी को नैनवा पंचायत समिति के कनिष्ठ तकनीकी सहायक राधेश्याम ने बाइक चोरी का मामला दर्ज करवाया था। चोर घर के बाहर से बाइक को चोरी करके भाग गए थे। मामला सामने आने के बाद आसपास की सीसीटीवी फुटेज देखे गए। एक युवक बाइक ले जाते हुए दिखा। तलाश करते हुए चोर के नैनवा में होने की जानकारी मिली। पुलिस टीम ने दबिश देकर बंसौली के रहने वाले रामानंद को गिरफ्तार किया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।